विदान सवक शेतर हमिरपूर के पांडवी पंचायत का प्रतनीधी मंडल अकिल भारतिय कॉंग्रस कमेटी की सदसे इवन परदेश कॉंग्रस कमेटी महा सचिव सुनिल सर्मा बिट्टू की अगवाई में जिलाधी शामिरपूर से मिला उन्होंने बताये कि पांडवी पंच पंचायत में विकास कारे तथा लोगों के काम रुके हुए हैं पंचायत परधान कंचन देवी ने रोज प्रकट करते हुए कहा कि इसने पहले भी डीसी से मिल चुके हैं तथा उन्होंने अपनी मांग को पहले भी कई बार उठाया है लेकिन अभी तक ग्रामिनों के मांग को अंसुना किया जा रहा है परधान जी आज सची मिलेंगे नहीं मिलेंगे तो मैं एक साल से इसी से अभर कि समझे जूझ रही हूं? ओर जाने इस नहीं हिंग, पटवार सरकल है, तो कई सालों से जब बाद मेर को सत्थाई रूप से कोई भी पटवारी नहीं मिला, नहीं मेरे को सत्थाई रूब से कोई सरकी मिला, तो मेरे बाट पंच भी हैं, सभी हैं, तो मैं यहीं चाहती हूँ कि मेरी पंचयत में जो है, वो स्थाई रूप से, जो है, वो स्थाई रूप से, जो है, वो स्थाई रूप से मिलना चाहिए, ताकि जो जनता है, उसको समस्था कोई भी सामना ना करना पड़े, कि मैंने बोल सुनिल शर्मा बिट्टो ने कहा कि भारती जंता पार्टी की सरकार लोगों की समस्याओं को दूर करने में बिल्कुल भी गंभीर नहीं है तथा पंचायत में सच्चिफ की न्यूकती ना करना इस बात को दर्शाता है कि गाम में किसी भी तरह की योजनाओं को लागू करने में सरकार का डूल मूल रुवया है जन्मंच से लोगों को किसी भी तरह का कोई फाइदा नहीं पहुंच रहा है केवल जूट बोलकर मंत्रियों की स्वागत करने ते था भाशन दे कर लोगों का समय बरबाद किया जा रहा है परधान कंचिन देवी के साथ बाठपं सुनीता देवी बाठपंच सरला देवी के साथ गाम की अन्य में हिलाएं भी इस मौके पर मौड़ूद रही परदान, पंचन देवी जी, पंच, सुनीतली और एक और पंच हमारे साथ है इनका और प्रप्टिजिन दिने कौन से आया हुआ है तक्रीबन एक साथ के ज्यादा समय से इनके पास अस्थाई सची भी नहीं है और बड़ी शर्म की बादा कि एक तरफ सरकार जन्मंच के माध्यम से समस्याओं को सुलजाने की बात करती है दूसरी तरफ सरकार के पास करमचारी नहीं है अब बताएगी कि पांड़ी पंचाईद जिसमें नौ वार्ड हैं वो बिना सची के कैसे काम करेगी तो गाउं में बहुत रोश है परदान जी आज अपने पूरे पत्रिजी मंडल के साथ हाएं है और डीसी साब से मिले हैं इससे पहले भी हम मिले थे तो तक तोरे आशवासन दिये जा रहे हैं और सरकार बिल्पूल भी घंबीर नहीं है लोगों की समस्याओं को सुझाने के लिए आपको दे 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 पिछले एक साल से हम यही सुन रहे हैं और इसी तरह से चकर लगा रहे हैं अब तो हम इस निशकर्स पे पहुंचे हैं कि सरकार अगर नीन से नहीं जागती है और पाणवी पंचाईत को अगर स्थाई सचिब नहीं मिलका है तो हम अंदोलन करने के लिए मजबूर हो जाएंगे